अक्षिकुमार की पतने ट्विंकल खना बेहद खरी कहने वाली महिला है आमतोर पर वो अक्षिकुमार के फिल्मों का प्रमोशन अपने सोशल मीडिया काउंट से नहीं का थी अगर केसरी ने जो है ट्विंकल को इतना एमोशनल कर दिया कि वो इस फिल्म के बारे में सोशल मीडिया पर लिखने पर मजबूर हो गई थी। आपको बता दें कि बुद्वार रात को अक्षे ने अपने परिवार और दोस्तों के साथ जब केसरी की स्क्रीनिंग रखी थी उसमें खुद अक्षे ट्विंकल और डिंपल का बाड़िया शामिल हुई थी। वहीं फिल्म देखने के बाड ट्विंकल ने ट्वीट किया था कि जबरदस्ट एक्षिन के साथ अदम बे साहस को हिला देने वाली कहानी मेरा पूरी तरह पक्षपात फून विचार है मैं वाकई में नहीं चाहती थी मगर फिल्म के अंत में हर किसी को मेरी तरह रोना आही जाएगा आपको बता दें कि वो फिल्म देखके काफी एमोशनल होगी थी उसके बाद जैसे ही फिल्म को तगड़ा रिस्पॉंस मिलें लगा और वह और भी ज्यादा इमोशनल होगी अक्षे की सफलता दिन बर दिन बढ़ती जा रही है इस पर भी ट्रिंकल ने एक प्रेस देखने के लिए वापस बड़ी स्क्रीन पर काफी बेता है लेकिन ट्विंकल ने कहा है कि वो फिल्मों में अब दोबारा नहीं आना चाहती दोस्तों आप एक्साइटेड हैं कि नहीं ट्विंकल को और अक्षे को एक साथ किसी भी फिल्म में देखने के लिए और आप कौन सी वो फिल्म होना चाहते हैं जिसके अंदर अक्षे और ट्विंकल एक साथ हैं आप कमेंट करके अपनी राय जरूर साजा करें सब्सक्राइब करें देखो देखो जुड़े रहा हमारे साथ क्योंकि बॉल्यूट से जुड़ी आपको हर खबरिये मिलती है सबसे पहले